हेलो दोस्तों आप देख सकते हैं पैजणी, पायल, पायल के अंदर ये वायर इस्प्रिंग द्वारा जो तार का इस्प्रिंगा बनाये हम च्यांदी का इसमें एक घुगुरू पहनाना है ऐसे गुछाई करना है और एकवा एक तार होता है सबी ये देख सकते हैं आप घुगरू है इसको भी घुगरू को फिनिश नहीं किया गया है ठीक इसको फिनिश नहीं किया गया है ये घुगरू है तो गुथाई करने के बाद इसको finish कर दिया जाएगा या बरस से सफा कर लीजिए या vibrator कर लीजिए polish कर दीजिए कुछ भी कर दीजिए हो जाएगा यह pile है कभी कभी पुराना pile भी आता है उसमें घुग्रु लगाने के लिए और ये ने पायल में भी घूरू लगता है जो पैजनी होता है बिवा और सादी में जो जाता है तो इसको लगाने का जो तरीका है एकदम बेश्ट है एक स्प्रिंग बनाईए लगातार यहां से लेके यहां तक एकवायक चला आएगा और इसके अंदर एक वायर डाला जाता है कुछ पैजनी में वायर डाला भी जाता है कुछ में नहीं डाला जाता है जो लूज वाला पैजनी होता है उसमें वायर नहीं डाला जाता है और बहुत सारे पैजनी में वायर डाला जाता है तो वायर डालने से एक लाबावर होता है कि जब घुगरू ऐसे लटका रहता है लूज वाले में लेकिन जब वायर डाल देंगे तो ऐसे हो जाता है तो ये बहुत ही गज्जीन लगता है और अच्छा लगता है तो स्टार्ट करते हैं अब हम आपको दिखाते हैं कि आखिर में पैजनी में घुगरू कैसे पड़ता है तो इसके लिए ये जो वायर है आप इसके नाप का एक स्पिरिंग बनाईए और इसको इतना चाड़ लीजिए इतना ही चाड़िए जितना इसका छेदा बराबर बराबर मैच करें देख सकते हैं आप ठीक इसके लिए आपको एकाग दो में पहले डाल कर देख लेना है कि हमारा सही सो वर्क कर रहा है कि नहीं ठीक है तो अभी हमारा देखिए सेट नहीं हुआ अभी वर्क ही नहीं कर रहा है स्प्रिंग मतलब फिरी जाना चाहिए तो अभी स्प्रिंग हमारा ज़्यादा जड़ा गया इसको हम कम कर लेंगे हमने इसको ज़्यादा और कम बेसी करके इसलिए देखाया कि आप देख लिजी अगर कभी ज़्यादा हो जा तो कम भी कर लिजीए और कम हो जाए तो ज़्यादा भी कर लिजीए ठीक है देखिए अब यह हमारा work करने लगा थोड़ा सा और इसको दबाना है भी हलका सा एक खाली set करने का ज़रुत होता एक खाली set हगर हो गया उसी हिसाब से पूरा set हो जाएगा तो वीडियों बने रिये दोस्तों हम उस topic पर वीडियों बनाते हैं जिस topic पर आपको कोई knowledge नहीं देता है कोई जानकारी नहीं होती है या तो होती है तो कुछ कारीगर के पास होता है लेकिन वो आपको नहीं बताते हैं तो हम कारीगरी के लिए पूरा आपको बताते हैं कि जिससे आप सीख सकें अच्छे ढंग से आप अपना जीवका चला सकें बढ़ियां से और कोई भी काम कारीगरी में आवे देखिये सर्थ एकदाम हमने फिरी कर दिया ठीक है एकदाम फिरी है कभी कभी इसका मुँ अगर ऐसे हो तो इसको ऐसे हलका सकर दीजिए ये देखिए शिटिंग एकदम आप देखिए एकदम मसता हैगा ठीक है हाँ इसी हिसाब से होता है और कहीं अगर फस जाए तो इसको आगे पीछे इसे कर सकते हैं तो अब हम दिखाने जा रहे हैं कि अब हम इसको कैसे गुथाई करते हैं तो सर्व प्रत्थम इसके अंदर ऐसे डाल लेजिए पहला पहला डालने के बाद इसमें तीन घुगरू डालेंगे आप हम बता देना चाहिए दोस्तों ये घुगरू अभी सफाई नहीं हुआ है नहीं खटाई लगा है नहीं तो वाइट होता है ये तीन घुगरू डाल दिए आप बस इसी हिसाब से आप डालते जाएए हाँ ये जब आप गुते गुते यहां तक आएंगे तो थोड़ा टाइट होता है क्योंकि लंबा हो जाने को जैसे लेकिन हाँ चल इस्प्रिंग के ही मात्फ़त चला चल सब चला जाएगा क्योंकि कोई चीज गुताई होगा तो भाई टाइट होगा ही तो पायल अपना सिधा करते चले जाएंगे और ये अपना वर्क करता चला जाएगा तो ये तो हम राइट से इस्प्रिंग बना हैं आप लेट भी ऐसे बना सकते हैं कि ओ आपके शुद्धा उन्सार है हमको अच्छा लगता है राइट से तो हमने ऐसे इस हिसाब से इसको मुमेंट कर रहे हैं इस हिसाब से आप लेट से भी कर सकते हैं तो आपके कि हाथ बैठने पर डिपेंड करता है तीन तीन दाना बच डालते चले रही है देखिए हो गया है एकदा माराम से दोस्तो यह तरीका आमने सुचा आपको बता दे लेकिन सेर जरूर कीजिएगा जिसे कारीगर भाई को पता चल सके और आपको एक सेक नॉलेज मिल सके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आप देख सकते हैं कि हमारे चैनल पर सोना चानने वाला जो वीडियो हम बनाए है बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहा है दोस्तो क्योंकि तामबा से हमने सोना चान कर दिखाया है और सोने का जबलरी बनाने के लिए आप किसी भी टंच में कैसे बना सकते हैं कितना मेल देना चाहिए तामबा चान्दी का और कितना सोना होना चाहिए सभी का गुड़ा भाग करकर दिखाये हैं और हमारी बहुत सारी वीडियो है जो लाखों में देखे जाते हैं दोस्तो आप सभी का प्यार है आप सभी का प्यार है देखिए दोस्तो हमने आप से बाते करते करते इतना गुठाई कर दिया यह एकदाम डारेक्ट दिखा रहे हैं दोस्तो आपके सामने है देखिए अगर कभी ज़्यादा अगर इस्पिरिंग गुम जा तो हलका से बैक कर लीजे हलका से बैक कर लेजे कि इसमें घूरू चल जा है अरे दिखाने थोड़ा समय लग रहा है दोस्तों नहीं बहुत ही फास्ट गूरू गुथाई होता है इसको और इस्पिरिंग को हम तानते जाएंगे इसके उनसार और इसको लगाते जाएंगे अब देखिए थोड़ा सा भी स्पिरिंग अब हमको और तानना पड़ेगा यह यह इतना जिसको ज्यादा नहीं तानना है क्योंकि ज्यादा तानेंगे तो फिन घुमाने थोड़ा दिक्कत होता है थोड़ा थोड़ा आप करते जाएंगे होता चला जाएगा तो देख सकते हैं अभी भी एकदम मुमेंट एकदम मस्त चला है इसमें तीन दाना ही पड़ता है तीन दाना ही पड़ेगा इसके अंदर और इसके बाद इसको क्लीन आप कर सकते हैं तो क्लीन करने का भी बहुत सारा हमारे वीडियो पर बना हुआ है दोस्तों एक बार जरूर आद देखिए डस मिनट का समय ही निकाल कर कम से कम कोई भी वीडियो देखिए अच्छा लगे तो लाइक और सेर सब्काइब जरूर कीजिए और जिस भी टॉपिक पर आपको जांकारियां चाहिए आप कमेंट कीजिए दोस्तों उस टॉपिक पर ज्यादा कमेंट आने पर हम वीडियो बनाते हैं जिससे कि सभी को लाब हो सके और आप सेर करेंगे तभी ज्यादा कमेंट आएंगे लाइक आएंगे सेर आएंगे और तभी हम फटा फट जिस भी टॉपिक पर आप लोग का डिमांड होगा उस पर हम वीडियो बनाएंगे बहुत सारे भाईयों कभी ये नहीं पता है कि सोने का चांदी का जैबेलरी को क्लीन कैसे किया जाता है पॉलिश कैसे किया जाता है तो बहुत लोग ऐसे ही बता देते हैं लेकिन हम आपको सही बताएंगे दोस्तों जो कि नया माल पर पॉलिश कैसे किया जाता है क्योंकि हम लोग कारीगार है खूद करते हैं और क्या-क्या केमकर लगता है कैसे होता है सभी जांकारियां आपको मिलेगी हमारे चैनल के माध्यम से लेकिन आपकी सपोर्ट की भी बहुत ज़रुरत है क्योंकि कमेंट पर ही डिपेंट करता है कि वीडियो हम कौन सा बनाए ज्यादा कमेंट आएगा ज्यादा वीडियो बनेंगे आप देख सकते हैं अभी हम यहां तक पहुच गएं गुते गुते कुछ नहीं करना है बस तीन तीन डालते जाएए हलका सब घुमाते जाएए बस हो गया अराम से घुमाईए कोई दिक्कत नहीं है आप देख सकते हैं यहां तक आगे हमारा सफ़र हो गया और ये वायर डालना भी बहुत असान है ये वायर डालना ये देख सकते हैं आप इसके यहां से ये जब काट डिंगे अभी तो माल दीजे नहीं जाएगा इसे या तो इसके अंदर से डाल कर देखा सकते हम आपको इसके अंदर से इसके अंदर से इसे डाला जाएगा देख सकते हैं हम थोड़ा साब को डाल के दिखा भी दिये देखिए यहां तक डाल दिये न हमने इसी तरह से पूरा डाल दिया जाएगा डालने का बार यहां पर मोर दिया जाता है तो बहुत ही असान काम है घुगरू पहनाना लेकिन जिस भाई को अगर नहीं पता है तो करते का है अलग से तार लेते हैं और एक एक में डाल डाल के खिचते हैं जिससे की पैजनी का सत्या नास हो जाता है टेर हो जाता है बिकार हो जाता है कहीं घुगरू चप जाता है तो पैजनी जो है अपने सेप में रहे और उस पे कोई लोड भी न पड़े तो इस्पिरिंग बना कर आप डाल सकते हैं आप वीडियो में देख सकते हैं कितना असानी से हमने दिखाया कि घुगरू को कैसे पहनाया जाए ठीक और जहां पर पयजणी वीगरे बनते हैं दोस्तों वहां पर सेम प्रोसेस से ही घुगरू को पहनाया जाता है सेम स्पिरिंग मना कर और इसके अंदर अभी वायर लगेगा वायर लगेगा तो एक घुगरू ऐसे उठ जाएगा यह यहाँ, ऐसे, मस्त लगता है पैजनी, और इसमें का लूज वाला भी आता है, लूज वाले में ऐसे लटका रहता है गुग्रू नीचे और जब वायर अंदर लग जाता है, तो टाइट हो जाता है, पैजनी भी टायूत हो, फिनी उसके बाद इसका सेफ ऐसे हो जाता है, आपके पास कच्चा चांदी है, पायल का है, कतरन है, तुकड़ा है, आप कारीगर है, आपके बुनिया की जूरत है, 100% चानी की जूरत है, तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, कई पार्ट में हमने बनाया है, और बहुत सारे भाई को पेपर नहीं मिलता है, फिल्टर वाला, तो हमने नार्मल पेपर फिल्टर से भी करके दिखाया है, कुछ वीडियो में हमारे है जांकरियां, तो वीडियो को आप पूरा देखे तभी जैंकरियां मिल पाएगी तो धन्य बाद आप सभी का दोस्तों